तो आप बच्चों का इंतजार अब खत्म हुआ। मैं लेके आ गया हूं 7 मार्च 2019 के सेट थ्री मैथमेटिक्स के सेट थ्री के क्वेश्चन पेपर का फुल सॉल्यूशन बिल्कुल एक्सप्लेनेशन के साथ। चलिए तो देखते हैं ये सॉल्यूशन। नमस्कार बच्चों, मैं हूं राहुल कुमार और आप देख रहे हैं CWEH online study support. अगर आप न्यू विजिटर हैं या हमेशा हमारे चैनल को विजिट करते हैं बट अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए रेड बटन दबाइए और उसके साथ ही बेल आइकन दबाइए और शामिल हो जाइए हमारे साथ एजुकेशन के इस क्रांति में। तो यहाँ पे हमारे पास सेट थ्री का क्वेश्चन एक स्टूडेंट ने भेजा है, ये मेरे पीसी में सेव्ड है क्वेश्चन। चलिए तो इसका सॉल्यूशन बारी बारी से करते हैं। और एक मैं बात बता देना चाहता हूं कि आपका कोई भी सीरीज हो, इससे कोई लेना देना नहीं है। सीरीज में मतलब सेट थ्री, अगर आपका सेट थ्री का कोई भी सीरीज हो तो सेट थ्री में क्या है कि अदर सीरीज होने के बाद केवल क्वेश्चन नंबर्स जो है किसी भी सेट में अलग सीरीज होने के बाद चेंज होते हैं, बाकी सेट थ्री के सारे क्वेश्चंस इसमें आपको मिल जाएंगे। चलिए तो बारी बारी से इसका सॉल्यूशन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, गिवन एपी में ए का वैल्यू 15, डी का वैल्यू माइनस थ्री और ए एन का value zero, then find the value of n. चलिए तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें गिवन था a is equal to five, a is equal to है हमारा fifteen, a d is equal to हमारा है माइनस थ्री और उसके बाद ए एन का वैल्यू है zero, then we have to find n. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने क्या किया, फॉर्मूला लगाया है a n is equal to a plus n minus one into d. तो ए एन का जो वैल्यू है वो जीरो गिवन था, गिवन मैंने यहाँ पे डाला और उसके बाद फिफ्टीन एन माइनस वन और डी का वैल्यू देके कैलकुलेशन किया तो यहाँ एन का वैल्यू जो है जो सिक्स आ रहा है, जो कि बिल्कुल राइट है। चलिए दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर टू है वो है sine x plus cos y का जो वैल्यू है वो है one, x is equal to thirty degree दिया हुआ है, then we have to find the value of y. तो यहाँ पे हम आएंगे और यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखिए जो गिवन है और जो फाइंड करना है वो दोनों चीजें यहाँ पे लिखी हुई है। Sine x plus cos y is equal to one लेके यहाँ पे एक्स का वैल्यू मैंने थर्टी डाल दिया, उसके बाद साइन थर्टी का value half plus cos y is equal to one. तो यहाँ पे जो है साइन थर्टी का वैल्यू हाफ, कॉस वाई का वैल्यू वन, तो यहाँ पे कॉस वाई रह गया, बाकी हाफ को मैंने इधर भेज दिया। उसके बाद जैसे ही एलसीएम हुआ, एलसीएम होने के बाद कॉस वाई का वैल्यू हाफ। अगर आप पढ़े हैं तो आप जानते होंगे कि कॉस वाई का वैल्यू जो है कॉस सिक्सटी के बराबर होगा, क्योंकि हाफ देता है कॉस सिक्सटी में। तो यहाँ पे जो बाई का वैल्यू है वो आ जाएगा sixty degree, sixty degree is right answer. चलिए इसमें एक और क्वेश्चन था इसका और का, ठीक है, उसमें क्या था, टू का एक और था, उसमें क्या था, हमको वैल्यू फाइंड करना था cos 48 minus sine 42, उसी में उसी में आपको ये क्वेश्चन मिल गया होगा और में ये क्वेश्चन था। तो cos 48 minus sine 42 मैंने लिखा, cos 48 का cos 48 minus sine 42 का मैंने लिख दिया 90 माइनस 48। उसके बाद आप जानते होंगे कि साइन 90 माइनस थीटा का वैल्यू होता है cos theta, तो cos cos 48 minus cos 48 का वैल्यू जीरो, तो ये हमारा आंसर हो गया जीरो। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर थ्री था उसमें दो, मतलब थ्री नहीं, आपका कोई डिफरेंट भी हो सकता है। इसमें एक ट्रायंगल, दो अलग अलग ट्रायंगल्स के क्या थे, दो अलग अलग ट्रायंगल्स के एरियाज दिए हुए थे और साइड का रेशियो पूछ रहा था, ठीक है। तो फॉर सिमिलर ट्रायंगल्स हम जानते हैं कि ratio of area is equal to squares of ratio of sides, ठीक है। तो जो साइड वन बटा साइड टू का जब हम स्क्वायर करेंगे तो एरिया के रेशियो के बराबर होगा। तो साइड वन साइड टू हमको निकालना था, तो इसका हमने स्क्वायर क्या किया, इधर एरिया के तरफ भेज दिया तो ये रूट में बदल गया। फिर एरिया वन हमने ट्वेंटी फाइव और एरिया टू हमने वन ट्वेंटी वन डाला, इसका यूनिट कट गया सेंटीमीटर सेंटीमीटर स्क्वायर। उसके बाद जब इसका रूट हो गया तो 25 का 5 और 121 का 11, तो 5 रेशियो 11 जो हमारा है जो आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था उसमें क्या था, दो अलग अलग नंबर्स के, चलिए मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूं। तो दो अलग अलग नंबर्स के यहाँ पे वैल्यूज दिए हुए हैं, दो अलग अलग नंबर्स के एचसीएफ और एलसीएम दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आप देखेंगे और नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन फाइंड करना। तो फॉर्मूला होता है multiplication of numbers, multiplication of numbers is equal to multiplication of their HCF and LCM. Then there is a simple solution, HCF five and LCM two hundred, then the multiplication is one thousand. तो यहाँ पे ए इंटू बी का जो वैल्यू है वो वन थाउजेंड होगा हमारा आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो एक उसमें सेट में क्वेश्चन था, के का वैल्यू फाइंड करना था। इसमें दो क्वेश्चंस थे, एक और करके भी क्वेश्चन था, उसमें के का वैल्यू फाइंड करना था where k x square plus two x minus three का जो एक रूट है वो हमारा एक सॉल्यूशन टू है। तो इसमें सिंपली करना क्या था कि टू एक्स टू सॉल्यूशन है इसका, तो जब हम टू को इसमें पुट करेंगे तो सेटिस्फाई करेगा इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करवा के, और हमने यहाँ पे जो वैल्यू लाया है के का, वो वैल्यू हमने लाया है यहाँ पे माइनस वन बाई फोर। आप कैलकुलेशन यहाँ देख सकते हैं, काफी आसान ये क्वेश्चन था। इसी में एक और करके क्वेश्चन था कि for which value of k the equation three x square plus k x plus Three is equal to zero has equal roots. Okay, तो यहाँ पे हम जानते हैं कि फॉर, फॉर इक्वल रूट्स जो हमारा डिस्क्रिमिनेंट डी होता है उसका वैल्यू होता है जीरो। तो यहाँ पे डी का जो फॉर्मूला होता है b square minus four a c, उसको मैंने जीरो के बराबर किया है। अब ऊपर the given equation three x square plus k x plus three से हमने क्या किया है, बी का वैल्यू के स्क्वायर रख के और यहाँ पे फोर ए सी का वैल्यू यहाँ पे पुट किया है, तो के स्क्वायर का वैल्यू थर्टी सिक्स यहाँ पे देख, देख रहे होंगे आप आ गया है। तो के का वैल्यू यहाँ पे प्लस माइनस सिक्स होगा जो हमारा आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या था कि ए और बी के कोऑर्डिनेट्स आपके हो सकता है सेट में सिक्स में नहीं किसी और में क्वेश्चन हो, तो आप वो देख लीजिए क्वेश्चन, वो वो वाला क्वेश्चन जाके निकालिए जिसमें आपका ए और बी का कोऑर्डिनेट्स दिया हुआ है, ए बी का डिस्टेंस दिया हुआ है, then we have to find the value of x. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ए बी का जो फॉर्मूला होता है root over x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, वो फॉर्मूला यहाँ पे मैंने अप्लाई करके और एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म किया है। जब हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो हमारा x का दो वैल्यू आता है, एक वन और एक सेवनटीन। आप अगर चाहें तो वीडियो रोक करके और इसका देख सकते हैं, ऐसे वीडियो काफी लंबी हो जाएगी इसका सॉल्यूशन। चलिए अब सेक्शन बी की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में किसी डाइस के, हो सकता है ये भी क्वेश्चन आपके सीरीज में अलग नंबर में हो, मेरे में सेवन में था तो मैंने इसको बताया है। तो A B C D A A B C A A B, ये ये क्या है, गिवन फेसेस हैं एक डाइस के, और हमको प्रोबेबिलिटी फाइंड करना है कि क्या प्रोबेबिलिटी होगी कि जब हम डाइस को थ्रो करेंगे तो हमको ए मिलेगा और क्या प्रोबेबिलिटी होगी कि हम डाइस को थ्रो करेंगे तो बी मिलेगा। देन यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो ए है वो ए के तीन फेसेस हैं और बी के दो फेसेस हैं और final total number of faces हैं सिक्स। देन हमने यहाँ पे प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला लगाया है, P of A is equal to N of A बटा एन ऑफ एस। तो एन ऑफ ए का value three and N of S का वैल्यू सिक्स, तो थ्री बाई सिक्स यानी वन बाई टू। और इन अदर हैंड यहाँ पे हम देख सकते हैं P of B is equal to N of B by N of S, तो एन ऑफ बी का वैल्यू टू और एन ऑफ एस का वैल्यू सिक्स। देन यहाँ पे आंसर हमारा वन बाई थ्री आया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, question number eight. Question number eight में जो है, जो using prime factorization, using prime factorization इसका एचसीएफ निकालना था, तो मैंने यहाँ पे सिंपली प्राइम फैक्टराइज किया है और प्राइम फैक्टराइज करके दोनों का यहाँ पे मैंने एचसीएफ निकाल दिया है। आप रोक के वीडियो कैलकुलेशन देख सकते हैं। इसी में एक नेक्स्ट पार्ट था प्रूफ करने वाला, प्रूफ डेट, मतलब इस, इसमें जो था कुछ और नंबर वाला प्रूफ करने के लिए, तो ये जो सी और डी का पार्ट मैंने अभी किया है उसके उसमें ये सॉल्यूशन दिया है, क्योंकि वो सॉल्यूशन थोड़ी सी लंबी थी तो यहाँ पे मैंने नहीं डाला है क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम टेकन हो जाता। तो वो सी और डी के साथ आपको वहां पे मिल जाएगा। सबसे पहले मैं इसी को बताऊंगा, लेकिन उम्मीद है कि बहुत सारे बच्चे बच्चों ने इसे ही बनाया होगा क्योंकि ये आसान पार्ट क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर नाइन था, for which value of k two x plus three y is equal to seven and k minus one into x plus k plus two into y is equal to three k has an infinite number of solution, तो हम जानते हैं कि इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन के लिए A one by A two is equal to B one by B two is equal to C one by C two होता है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे आप देखिए कोई भी आप ले सकते हैं, आप ए वन बटा ए टू भी by B one by B two ले सकते हैं, या B one by B two is equal to C one by C two ले सकते हैं, या आप A one by A two is equal to C one by C two ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो बना दिया है, आप आपने किसी एक से भी अगर आंसर निकाला होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, उतना ही करना था। मैंने जानबूझ के दो कर दिया है ताकि स्टूडेंट को पता चले कि दोनों ही कंडीशंस में जो वैल्यू है के का वो सेवन आ रहा है, ठीक है। आप रोक के वीडियो और कैलकुलेशन देख सकते हैं, कोई एक भी अगर आपने किया है तो आपको नंबर मिलेगा, क्योंकि एक ही करना था। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था उसमें एस एन दिया हुआ था और टी एन का वैल्यू फाइंड करना था। आप इसको दो तरीके से बना सकते हैं। एक तरीका मैंने यहाँ पे डायरेक्ट फॉर्मूला लगा रखा है और फॉर्मूला को अप्लाई करके यहाँ पे देखिए मैंने value four four N minus one निकाल दिया है। और दूसरा जो एक सिस्टम है वो दूसरा सिस्टम क्या है कि आप इसमें एस वन डालिए, एस वन डालेंगे तो आपको यहाँ पे ए मिल जाएगा और उसके बाद फिर क्या करना है आपको एस टू डालना है तो आपको क्या मिलेगा, सेकेंड टर्म और फर्स्ट टर्म का सब ऐड मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, एस वन फाइंड करना है, एस वन ए के बराबर हो जाएगा और जो एस टू मिलेगा वो ए प्लस डी होगा। तो जब हम इसको माइनस करेंगे तो माइनस करने के बाद मुझे डी मिल जाएगा, ठीक है। तो जब हमारे पास ए और डी हो तो हम टी एन आराम से निकाल सकते हैं। तो उस उस हिसाब से भी आप टी एन निकालेंगे तो आपको फोर एन माइनस वन ही आंसर आएगा। इसमें एक और में क्वेश्चन था कि T seventeen is equal to T ten plus seven, then find the value of D. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ एक सिंपल सा कैलकुलेशन लगेगा जो कि सिंपल सा कैलकुलेशन करके मैंने रखा है। आप इसके कैलकुलेशन रोक के भी देख सकते हैं। आ, काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, डी का वैल्यू यहाँ पे वन आया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है, क्वेश्चन नंबर इलेवन में ए और बी के कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं और पी जो है जो उसका मिड पॉइंट था, पी दिया हुआ नहीं था, पी मैंने यहाँ पे लेट कर लिया है, पी उसका मिड पॉइंट था। तो using mid point formula, mid point formula होता है, सेक्शन फार्मूला जिस तरह से होता है उसी तरह से मिड पॉइंट का भी फार्मूला होता है। तो मिड पॉइंट का फार्मूला होता है वन इज इक्वल टू, यानी कि जो यहाँ पे कोऑर्डिनेट दिया हुआ रहता है वो होता है X one plus X two बटा टू। तो वो फॉर्मूला लगा के यहाँ पे मैंने ए का वैल्यू टू फाइंड किया है और फिर देन दूसरी बार इसके बाद ये यहाँ तक है, फिर दूसरी बार हमने फिर फॉर्मूला यहाँ पे बाई के साथ अप्लाई किया और बी का वैल्यू भी यहाँ पे हमने टू निकाल रखा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, question number twelve. Question number twelve भी काफी अच्छा क्वेश्चन था। उसमें क्या था, एक डेटा दिया हुआ था और डेटा देने के बाद इसमें ट्विस्ट क्या था कि इस क्या प्रोबेबिलिटी है कि जो नंबर हम सेलेक्ट करेंगे इसमें वो इन सब के मीन के बराबर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमको इसका मीन निकालना था। तो यहाँ पे देखिए मैंने मीन निकाल लिया फाइव, यानी कि क्वेश्चन पूछ रहा है कि फाइव के सेलेक्ट होने की क्या प्रोबेबिलिटी है। तो यहाँ पे E is equal to the event of selecting या गेटिंग फाइव, उसके बाद एन ऑफ ई यानी फाइव कितनी बार है तो फाइव दो बार है तो टू, और टोटल एन ऑफ एस हमारा टेन है। तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी का सिंपल सा फॉर्मूला लग गया वन बाई फाइव, आंसर इसका आ गया। अब सेक्शन सी और सेक्शन डी बहुत जल्दी अपलोड हो रहा है, सॉल्यूशन बन चुके हैं, आप लोग हमारे चैनल पर विजिट करते रहें। और इसमें मैंने नहीं डाला है, वीडियो काफी लंबी हो जाती है। सेक्शन सी और सेक्शन डी बहुत जल्द आपको मिल रहा है, आप हमारे वीडियो पर बने रहें। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके और बेल आइकन दबा दे, साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। चलिए मिलते हैं जल्द से जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में।